देखिए, अगर आपके पास Realme का फ़ोन है और उसमें अगर आपको 5G यूज़ करना है, देखिए मैं, मेरा 5G ऑन है और मैं 5G इसमें यूज़ कर रहा हूँ, मोबाइल डेटा ऑन है, उसके नीचे भी 5G लिखा हुआ है, तो आप इसे कैसे इनेबल करें? देखिए, यहाँ पर सिम कार्ड्स ने अपने अपने 5G प्लान्स चालू कर दिए हैं और फ़ोन्स में यहाँ पर देखिए 5G लिखकर आने भी लग गया है, 5G स्टार्ट हो गया है। तो अगर आप में इनेबल नहीं होता है तो उसे इनेबल करने के लिए फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है और मोबाइल नेटवर्क में जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सिम कार्ड के ऑप्शन पर जाना है और यहाँ आप प्रिफर्ड नेटवर्क टाइप में जाएं और 5G वाले ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट कर लें। और इसके बाद यहाँ से बैक आए और एक और सेटिंग्स है एडवांस सेटिंग्स, इस पे क्लिक करें और 5G network मोड पे क्लिक करके इसे ऑटोमेटिक रखें। देखिए, स्टैंड अलोन मोड और नॉन स्टैंड अलोन मोड होता है, ये दोनों का मतलब ये है non stand alone mode short form में लिखा है और ये स्टैंड अलोन मोड और नॉन स्टैंड अलोन मोड दोनों साथ में है। यानी जो स्टैंड अलोन मोड है वो अकेला 5G सर्वर पे डेडिकेटेड है और नॉन स्टैंड अलोन मोड जो है वो 4G के जो भी सर्वर है उससे हेल्प लेके वो ऑन होता है। बेसिकली इसका मतलब ये होता है। तो आपको इसके बारे में इतनी डिटेल जानकारी जानने की ज़रूरत नहीं है, बस आप ऑटोमेटिक पे रखिए, आपका फ़ोन ऑटोमेटिक डिटेक्ट करेगा, जो भी उसे सही लगेगा उसे उससे वो 5G ऑन कर देगा। बट इसे ऑन करने के लिए एक चीज़ देखना ज़रूरी है कि आपका फ़ोन 5G है या फिर नहीं। अगर आपका फ़ोन 5G नहीं होगा तो ये इनेबल नहीं होगा।